अवतार का box office collection, Henry Cavill Marvel में और ऊपर से डेडपूल एंड वुल्वरीन, ऐसे कई सारे अमेजिंग अपडेट्स हैं आज के नर्डी न्यूज में, इसलिए कुछ मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। चलो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अवतार के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से। तो अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक का अवतार का total world wide box office collection हुआ है 135 मिलियन डॉलर्स का। ये कलेक्शन बस दो दिन का है, मतलब फ्राइडे एंड सैटरडे का। अगर इंडिया में इसके कलेक्शन की बात करें तो दो दिन में ऑलरेडी इस मूवी ने क्रॉस 100 करोड़ कलेक्शन कर लिया है एंड ऑब्वियसली संडे को इसका कलेक्शन और बढ़ेगा ही। ओवरऑल बोलो तो यार इसका कलेक्शन सही में काफी ज्यादा अच्छा चल रहा है, पर हाँ टिकट के प्राइस भी बहुत ज्यादा हाई है। होप सो कि एक दो वीक के बाद इसके टिकट प्राइसेस कम हो जाए।
चीज़ बढ़िया है, एकदम रापचिक चीज़ है, लेकिन इसमें खर्चा इतना है ना कि असली वाले अमीर ही अफोर्ड कर सकते हैं।
वैसे अगर इसके रॉटन टोमेटोज की रेटिंग देखोगे तो 82% क्रिटिक्स ने भी इसे पसंद किया और 82% ऑडियंस ने भी। और ऐसा कम ही होता है कि ऑडियंस और क्रिटिक्स दोनों को मूवी अच्छी लगे। तो हाँ, इफ आपने मूवी देख ली है तो अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। चलो अब आगे बढ़ते हैं गैलेक्टस वर्सेस थॉर पे। तो रिसेंटली लव एंड थंडर का एक अनयूज्ड कॉन्सेप्ट आर्ट रिलीज किया गया, जहां आप क्लियरली जेन फॉस्टर के सामने गैलेक्टस को देख सकते हो। तो हाँ, इससे ये कंफर्म हो जाता है कि initially Thor love and thunder में गैलेक्टस का अपीयरेंस होने वाला था। वैसे मेरे अकॉर्डिंग तो अच्छा हुआ कि लव एंड थंडर जैसी मूवी में गैलेक्टस जैसे एपिक विलन को नहीं दिखाया गया। रिसेंटली क्रिश्चियन बेल से भी पूछा गया था कि उनका फ्यूचर क्या है अब एमसीयू में लव एंड थंडर के बाद, जिस पर उन्होंने बोला है कि वो मार्वल में किसी भी दूसरे कैरेक्टर को प्ले करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। वैसे अगर आपको नहीं पता तो बता दूं कि मार्वल स्टूडियोज वालों ने लव एंड थंडर को कुछ कैटेगरीज में ऑस्कर के लिए भेजा है, मतलब कंसिडरेशन के लिए भेजा है। इवन सोचो बेस्ट पिक्चर और बेस्ट डायरेक्टर के लिए भी भेजा गया। मैं श्योर हूं कि ये मूवी तो इस दो कैटेगरी में नॉमिनेट भी नहीं होने वाली है। वैसे इवन मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस को भी भेजा गया है इन डिफरेंट कैटेगरीज में, और वकांडा फॉरएवर को भी इन डिफरेंट कैटेगरीज में भेजा गया। अब वकांडा फॉरएवर का जिक्र हुआ ही है तो एंजेला बैसेट को उनके रोल के लिए, उनके एक्टिंग के लिए गोल्डन ग्लोबल अवार्ड्स में नॉमिनेशन मिला है बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस के लिए। और मेरे ख्याल से यार उनका परफॉर्मेंस सही में बहुत ज्यादा अच्छा था। इवन वकांडा फॉरएवर से ये एक अनयूज्ड कॉन्सेप्ट आर्ट भी रिलीज किया गया। कॉन्सेप्ट आर्ट से ध्यान आया कि मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस से भी ये एक इमेज रिलीज किया गया है जिसमें आप इल्यूमिनाटी के एक अल्टरनेट टीम को देख सकते हो। इसमें कैप्टन कार्टर, मिस मार्वल तो है ही, साथ ही आप आयरन मॉन्गर और बाल्डर द ब्रेव को भी देख सकते हो। चलो अब आगे बढ़ते हैं अपने फेवरेट सेक्शन छोटे मगर मेजर अपडेट्स में, जहां सबसे पहले तो नो वे होम से स्पाइडरमैन के न्यू कॉस्ट्यूम का ये एक प्रॉपर लुक रिवील किया गया। साथ ही सिंस नो वे होम के रिलीज हुए पूरे एक साल हो गए थे तो पूरे सोशल मीडिया पे सब इसको सेलिब्रेट कर रहे थे, और इसलिए आप सबने देखा ही होगा कि हर जगह लास्ट तीन चार दिनों से hashtag Spiderman no way home trending में था। Then Soni के स्पाइडरमैन के यूनिवर्स से ये अपडेट है कि एक्टर डोनाल्ड ग्लोवर उसी यूनिवर्स के एक मूवी में हिप्नो हसलर नाम के एक विलन का रोल प्ले करने वाले हैं। I guess Donald Glover कौन है ये एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, इनका और स्पाइडरमैन का कनेक्शन बहुत पुराना है। फिर हाँ, लास्ट वीक मैंने बताया था कि वंडर वुमन 3 कैंसिल हो गई है और पैटी जेनकिंस को इसके लिए बोला गया था कि स्क्रिप्ट में चेंजेस करो, और उन्होंने नहीं किया था और ये मूवी छोड़ दिया। और इसी पर उन्होंने ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ था, सब कुछ बहुत प्रोफेशनल वे में हुआ है। इवन जेम्स गन ने भी उनके ट्वीट के नीचे रिप्लाई किया था उनसे एग्री होते हुए। आगे बढ़े तो है Fantastic Four Multiverse of Madness में जॉन क्रेसिंस्की को एज रीड रिचर्ड्स देखने के बाद सब लोग ये जानना चाहते हैं कि फैंटास्टिक फोर की मूवी में वो रीड रिचर्ड्स बनेंगे या नहीं, जिस पर उन्होंने क्लियरली बोल दिया है कि मार्वल स्टूडियोज के साथ अभी तक उनका कोई भी डिस्कशन नहीं हुआ है, तो उनके अकॉर्डिंग वो इस रोल में रिटर्न नहीं करने वाले हैं। Then actor Austin Butler के जो कास्टिंग एजेंट्स हैं वो लोग अभी मार्वल स्टूडियोज के साथ बातचीत कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं कि उनको फैंटास्टिक फोर में ह्यूमन टॉर्च का रोल मिले। आपको याद ही होगा कि यही रोल बहुत सालों पहले क्रिस एवेंस ने प्ले किया था। फिर हाँ, अपकमिंग इको सीरीज के प्रोड्यूसर मैरियन डायर ने हिंट दिया है कि हो सकता है ये सीरीज डिले हो जाए। और साथ ही कुछ वीक्स पहले रिपोर्ट्स ये भी आए थे कि मार्वल के अपकमिंग बहुत सारे प्रोजेक्ट्स डिले हो सकते हैं, क्योंकि एज पर इंटरनल न्यूज ये लोग क्वालिटी ओवर क्वांटिटी पे फोकस करना चाहते हैं। और हाँ, यहीं पे याद आया कि Spiderman across the Spider Verse का लास्ट वीक ही एक ट्रेलर आया था, I guess सबने देख ही लिया होगा। तो वहां हमें इंडियन स्पाइडरमैन पवित्र प्रभाकर का भी फर्स्ट लुक मिला है। मैंने ब्रेकडाउन करते हुए पूरा वीडियो बनाया है, चाहो तो वो देख लेना। ट्रेलर की बात हुई रही है तो फ्लैश के फाइनल सीजन मतलब सीजन 9 का ऑफिशियल ट्रेलर आ चुका है, यूट्यूब पे अवेलेबल है, चाहो तो वो भी देख लो। तो यार ये थे छोटे मगर मेजर अपडेट। अब आगे बढ़ते हैं ड्वेन जॉनसन पे। यहाँ बहुत सारे पंगे चल रहे हैं। तो देखो, लास्ट वीक ड्वेन जॉनसन पे ब्लेम लगा है कि उन्होंने इंटेंशनली कुछ फेक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को लीक किया है इंटरनेट पर, ये दिखाने के लिए कि ब्लैक एडम की मूवी प्रॉफिटेबल रही है। आप अगर ट्विटर या इंस्टा चलाती होगे तो लास्ट 2-3 वीक से ड्वेन जॉनसन ऐसे ही कर रहे हैं। वो ब्लैक एडम को एज बहुत ही ज्यादा सक्सेसफुल मूवी प्रेजेंट कर रहे हैं, जिससे फैंस थोड़ा निराश हैं कि आखिर इतना रिप्यूटेबल एक्टर ऐसा बिहेवियर क्यों कर रहा है। आपको बता दूं कि ब्लैक एडम का total gross world wide box office collection रहा था लगभग 400 मिलियन डॉलर्स। एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि Avatar way of the water इतना कलेक्शन 5 दिन में कर लेगी। तो हाँ, इन सब पे आपके क्या थॉट्स हैं कमेंट में जरूर बताना। वैसे रिसेंटली कई लोगों ने ये न्यूज देना स्टार्ट कर दिया था कि ड्वेन जॉनसन ने इंस्टाग्राम पे एंड सारे सोशल मीडिया पे ब्लैक एडम का जो ऑफिशियल पेज है उसको अनफॉलो कर दिया है। तो इस पे खुद ड्वेन जॉनसन ने क्लैरिफिकेशन दिया है कि उन्होंने कभी उन पेजेस को फॉलो किया ही नहीं था। फिर हाँ, ड्वेन जॉनसन को लेकर यह भी खबर आई है कि शज़ैम के सीक्वल में वार्नर ब्रदर्स वाले चाहते थे कि ब्लैक एडम का कैमियो हो, ऑब्वियसली इससे ज्यादा सेंस बनता, लेकिन ड्वेन ने कैमियो करने से मना कर दिया था। फिर कैमियो की बात हो रही है तो ब्लैक एडम में सुपरमैन के कैमियो को लेकर सब जेम्स गन को कंप्लेन कर रहे थे कि अब हेनरी कैविल के बिना इसका क्या ही सेंस बनता है, जिसपे उन्होंने क्लियरली बोल दिया है कि ब्लैक एडम में जो कुछ भी हुआ था उसमें उनका हाथ नहीं था एंड वो डीसी के फ्यूचर को लेकर सारा डिटेल में बात जनवरी में करेंगे। तो हाँ, वो मैं कवर करूंगा, मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब कर लेना। यहीं पर शज़ैम की बात हो रही है तो जैकरी लेवाई ने कॉमिक कॉन में स्टेटमेंट दिया कि उनको नहीं पता कि शज़ैम 2 के बाद उनका क्या फ्यूचर है डीसी में, लेकिन उनको होप है कि Peter Safran and James Gunn के पास उनके शज़ैम को लेकर कोई ना कोई प्लान और फ्यूचर होगा ही। और मजाक मजाक में यहाँ उन्होंने बोला कि अगर उनके पास प्लान नहीं है तो वो इनके दोस्त नहीं है। वैसे शज़ैम 2 को लेकर एक र्यूमर आया है कि इसमें 2 पोस्ट क्रेडिट सीन होने वाले हैं। चलो बहुत हुई इनकी बात, अब आगे बढ़ते हैं अपने Deadpool 3 पे। तो वांडा विजन के कॉस्ट्यूम डिजाइनर मेज रूबियो को Deadpool 3 में एज कॉस्ट्यूम डिजाइनर हायर कर लिया गया है। साथ ही मूवी के डायरेक्टर शॉन लेवाई ने कंफर्म किया है कि ये मूवी प्रॉपर आर रेटेड होने वाली है, बहुत सारा एक्शन होने वाला है, बहुत सारा हंगामा होने वाला है, तो उसके लिए फैंस को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और हाँ, उन्होंने ये भी हिंट दिया है कि Deadpool 3 में वुल्वरीन का बस कैमियो नहीं होगा, वो पूरे मूवी में होंगे, उनका को लीडिंग रोल होगा। तो हाँ यार, ये बहुत बड़ी खबर है। पहले मुझे लगा था कि बस उनका कैमियो होगा, पांच दस मिनट का रोल होगा और फिर वो चले जाएंगे, पर नहीं, ह्यू जैकमैन पूरी मूवी में होने वाले हैं। चलो आगे बढ़ते हैं बैटमैन पे। तो कुछ दिन पहले ऐसे रिपोर्ट्स आए कि रॉबर्ट पैटिंसन का जो बैटमैन है, इस कैरेक्टर को डीसी के सिनेमैटिक यूनिवर्स में डाला जाएगा, मतलब डीसीयू में डाला जाएगा। पर जेम्स गन ने इस पे रिएक्ट करते हुए बोला कि ये बात बिल्कुल गलत है, बैटमैन का अपना दी बैटमैन यूनिवर्स अलग से चलेगा और डीसीयू बिल्कुल अलग रहेगा। और मेरे हिसाब से यार बिल्कुल सही डिसीजन है, क्योंकि मुझे तो द बैटमैन की मूवी बिल्कुल परफेक्ट लगी थी। अब इसे क्रॉसओवर ना ही कराएं तो बेटर है। जेम्स गन ने यह भी बोला कि उनके यूनिवर्स में बैटमैन का कैरेक्टर बहुत ही बड़ा पार्ट प्ले करने वाला है, पर हाँ वो कौन सा बैटमैन होगा या कोई न्यू कास्टिंग होगी, इस पर उन्होंने कुछ नहीं बोला। वैसे रिसेंटली उनकी बेन एफ्लेक के साथ मीटिंग हुई थी, जहां वो बैटमैन रहेंगे या नहीं रहेंगे इस पे बात नहीं हुई थी, बल्कि उन्होंने इस पे डिस्कस किया कि क्या बेन एफ्लेक किसी डीसी के सुपर हीरो को डायरेक्ट कर सकते हैं या नहीं, मतलब डीसी के लिए कोई मूवी बना सकते हैं या नहीं। तो यार let's see क्या होता है, सब कुछ जनवरी में ही पता चलेगा। चलो इन the end आ जाते हैं हेनरी कैविल पे, इनकी नेक्स्ट मूवी कौन सी है और क्या ये एमसीयू में दिख सकते हैं या नहीं। तो अभी सबको पता है कि हेनरी कैविल अब सुपरमैन का रोल प्ले नहीं करने वाले। मैंने एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो इस पे बनाया था प्रॉपर टाइमलाइन के साथ। तो इनके डीसी से हटने के बाद अब ये खबर आई है कि फ्लैश में जो इनका कैमियो होने वाला था उसको कट कर दिया गया है। और हाँ, ये भी खबर आई है कि मैन ऑफ स्टील 2 जो कि कैंसिल हो गई, उसमें ब्रेनियक का कैरेक्टर भी दिखने वाला था। पर हाँ, अभी सब यही जानना चाहते हैं कि हेनरी कैविल का फ्यूचर क्या है, वो फ्यूचर में क्या करने वाले हैं। ना तो वो अब डीसी में है ना ही विचर में। तो यार खुशखबरी है, हेनरी कैविल ने ऑफिशियली अनाउंस किया कि वॉर हैमर का एक सिनेमैटिक यूनिवर्स बन रहा है और वो उसका पार्ट है। इसमें वो एज एक्टर भी काम करेंगे और प्रोड्यूसर भी। आपको पता ही होगा कि वॉर हैमर एक पॉपुलर बोर्ड गेम है, तो हाँ इसी का सिनेमैटिक यूनिवर्स हेनरी कैविल का नेक्स्ट फोकस होने वाला है। वैसे सुपरमैन के बाद तो फैंस बहुत कुछ डिमांड भी कर रहे हैं, कुछ फैंस उन्हें एज जेम्स बॉन्ड देखना चाहते हैं और कई लोग तो उन्हें एमसीयू में एज हाइपेरियन देखना चाहते हैं। हाँ सही में मैं इसमें भी इंटरेस्टेड हूँ। इवन कई सालों से ऐसे रिपोर्ट्स एंड रूमर्स भी आ रहे हैं, तो let's see क्या होता है। आप लोग कमेंट में जरूर बताना कि आप हेनरी कैविल को एमसीयू में देखना चाहोगे या नहीं। एंड होप सो कि पूरी तरह से अपडेटेड हो गए होगे। इफ हाँ तो as always like share and subscribe करके जाना। Spiderman across the Spider-Verse का ट्रेलर ब्रेकडाउन देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें और हेनरी कैविल के सुपरमैन का पूरा न्यूज अच्छे से समझने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi be nerd.